Good afternoon. आज हम लोग डिस्कस करेंगे fifth largest economy of the world. Fifth largest of economy of the world कोई और नहीं, अपना देश है भारत। ये 75 साल के स्वतंत्र भारत के इतिहास में ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है, बहुत बड़ी उपलब्धि। यहाँ पे आप कुछ देश के नाम देख रहे होंगे, US, China, Japan, Germany, India और यूके। यहाँ पे जो नंबर हैं वो हैं छः, गिन सकते हैं। One US, second China, third Japan, fourth Germany, fifth India और सिक्स्थ यूके। इसमें कोई अगर कोई भी ध्यान से देखे तो आपको देखने को मिलेगा अमेरिका, जापान, जर्मनी, यूके। ये जो हैं वो डेवलप्ड नेशंस हैं और आज से नहीं है, वो बहुत पहले से हैं। जो कहानी हमें जो देखने को मिल रही है वो मिल रही है चाइना और इंडिया को लेके। चाइना ने तो अपनी पोजीशन बना रखा है, किस पोजीशन पे? यूएस के बाद वर्ल्ड इकोनॉमी की अगर बात किया जाए तो चाइना की पोजीशन है। पांचवें पोजीशन पे हम आ गए हैं। हम मतलब हम भारत के लोग, we the people of India. तो ये हमारे लिए बहुत गर्व की बात है और इसको आज हम लोग सेलिब्रेट करेंगे। कैसे सेलिब्रेट करेंगे? इसके, इसकी जो भी जो इंफॉर्मेशन है उसको जान के, ठीक है। तो फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी करंट में अपना देश है भारत। अब थोड़ा सा हम आंकड़ों का अध्ययन करेंगे। आंकड़ों का अध्ययन करना इसलिए जरूरी है क्योंकि यही आंकड़े हमें बताएंगे कि हम फिफ्थ से थर्ड पे कब आएंगे और थर्ड से फर्स्ट पे कब आएंगे। क्योंकि देखो, जब हम चले थे तो अगर अभी, आ, तकरीबन आप सात आठ साल की अगर बात करो तो हम लोग दसवें नंबर पे थे। कितने नंबर पे? टेंथ नंबर। अगर 2014 की बात कीजिए आप, 2014, तो 2014 में हमारी जो रैंक थी वो टेंथ रैंक थी। टेंथ से हमने क्या जंप मारा है? फिफ्थ रैंक पे। अब जीडीपी की अगर बात करें तो 2014 में हमारा जो शेयर ऑफ जीडीपी था वो था 2.6%। आज की डेट में हम आ गए हैं 3.5%। कितना? 3.5%। तो ये तो अपने देश के, ये अपने देश से रिलेटेड जो आंकड़ा था जीडीपी को लेके वो मैंने डिस्कस किया। हम एक एक देश की जो जीडीपी है उसका नॉमिनल जीडीपी में क्या वैल्यू है उसकी हम बात करेंगे। साथ में हम लोग बात करेंगे कि उसका जो शेयर ऑफ वर्ल्ड जीडीपी है उसमें कितना है। मेरी बात समझ रहे हैं आप लोग? तो पहला देश यहाँ पे आपको दिखाई पड़ेगा United State of America, USA. इसकी जो टोटल इकोनॉमी है वो है छब्बीस हजार छह सौ पंचानवे। क्या बिलियन डॉलर, छब्बीस हजार छह सौ पंचानवे बिलियन डॉलर। और इसको अगर पूरे वर्ल्ड की जीडीपी को, पूरे वर्ल्ड की जीडीपी को आप लोग कंसीडर करोगे तो उसमें इसका शेयर आता है 24.1%। इसका मतलब हम लोग समझ सकते हैं कि एक चौथाई, एक चौथाई जीडीपी किसकी कवर करती है? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की। समझ रहे, मात्र केवल एक देश जो है लगभग वन फोर्थ जीडीपी को कवर किए हुए। समझ रहे हैं इस बात को? सेकेंड नंबर पे जो पोजीशन आती है वो है चाइना की। चाइना की टोटल जो इकोनॉमी है वो इक्कीस हजार आठ सौ पैंसठ बिलियन डॉलर की है, इक्कीस हजार आठ सौ पैंसठ बिलियन डॉलर। अभी जो मैं वैल्यू बोल रहा हूं वो किस में बोल रहा हूं? बिलियन डॉलर में। इसको आप ट्रिलियन में भी बोल सकते हैं। किसमें? ट्रिलियन में। और आप लोगों को पता होना चाहिए कि एक बिलियन और ट्रिलियन में क्या रिलेशन होता है। एक ट्रिलियन में वन थाउजेंड बिलियन होता है। तो इसको अगर यूएस की हमने क्या बोला कि छब्बीस हजार छह सौ पंचानवे, इसका मतलब ट्रिलियन में इसकी वैल्यू क्या होगी? 26.695 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी। चाइना की इक्कीस हजार आठ सौ पैंसठ बिलियन डॉलर है, तो ट्रिलियन में क्या हो जाएगा? 21.865 ट्रिलियन डॉलर। अब आते हैं जापान। जापान की इकोनॉमी है पांच हजार दो सौ इक्यानवे बिलियन डॉलर की, या ये कहें 5.291 ट्रिलियन डॉलर। जर्मनी, जर्मनी हमसे जस्ट आगे है, चौथे नंबर पे जर्मनी है। जर्मनी की इकोनॉमी क्या है? चार हजार पांच सौ पैंसठ बिलियन डॉलर। इंडिया तीन हजार आठ सौ चौरानवे डॉलर बिलियन डॉलर। और यूके की इकोनॉमी है करंट में तीन हजार छह सौ सत्तासी बिलियन डॉलर। और इनकी अगर ट्रिलियन डॉलर में बात करो तो जर्मनी की कितनी हो जाएगी? Four point five six, four point five six five trillion dollar. India three point eight nine four trillion dollar और यूके की three point six eight seven trillion dollar. अब परसेंटेज शेयर यूएस का हम डिस्कस कर चुके कि लगभग वन फोर्थ इसी का शेयर है पूरी वर्ल्ड जीडीपी का, लगभग मैं बात कर रहा हूं। सेकेंड पे चाइना है। चाइना कितना? 19.80%, 19.80%। थर्ड नंबर पे है 4.8% के साथ जापान, जर्मनी 4.1% और हमारा भारत 3.5%। और ये जो 3.5% है वो आज की बात की जा रही है, जबकि 2014 में हमारी इकोनॉमी का शेयर कितना था? 2.6%। 2.6% के साथ हम लोग, हम लोग टेंथ रैंक पे थे, टेंथ रैंक पे थे आज से लगभग 8 साल पहले। अभी जो बात की जा रही है कि दो हज़ार 2027, 2027 में हमारी इकोनॉमी हो जाएगी 4%। कितना? 4%। India की इकोनॉमी का जो शेयर, इकोनॉमी जो होगी वो वर्ल्ड ग्लोबल शेयर में कितना कंट्रीब्यूट करेगी? 4%। अभी कितना कंट्रीब्यूट कर रही है? 3.5%। तो आज से मतलब 5 साल पहले 2027 की बात कर रहे हैं ना हम लोग, पाँच साल बाद, पाँच साल बाद हम जो है 0.5% और इन्हेंस कर जाएँगे और हमारा शेयर कितना हो जाएगा? 4% का हो जाएगा। लेकिन अगर, अगर आप करंट सिनेरियो को देखो तो करंट सिनेरियो में हमसे जस्ट आगे कौन है? जर्मनी। जर्मनी है ना। अगर हम जर्मनी को ओवरटेक कर लें, ओवरटेक कर लें तो हमारी इकोनॉमी जो है वो थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी में आ जाएँगे हम लोग। अगर जर्मनी को ओवरटेक कर लें, जर्मनी चौथे पे है ना, अगर चौथे पोजीशन पे जो है उसको ओवरटेक करोगे तो किस पोजीशन पे पहुंचोगे आप? तीसरे पे पहुंचोगे। नहीं तो जर्मनी को हम ओवरटेक कर लें, ठीक, और, और ये इकोनॉमी जो बात की जा रही है ओवरटेक करने की, ठीक, वो टाइम पीरियड बताया जा रहा है 2029 का। कितना? 2029। 2029 में, ठीक, जर्मनी को क्रॉस करना है, जापान को क्रॉस करना है, ठीक, और हमारी पोजीशन ये आ जानी है। कहां पे? ये। अब ये पोजीशन होगी थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी की, लेकिन कब तक ये कहानी होगी? 2029 तक, 2029 तक। तो अभी जो हमारा जो करंट कॉम्पिटिटर है कौन है? जर्मनी। हमसे जस्ट जो आगे है कौन है? जर्मनी। लेकिन 2027 तक की अगर हम लोग बात करें तो 2027 तक हम 4%, जबकि जर्मनी का अभी भी करंट में उसका जो शेयर है 4.1% है, ठीक। तो 2027 तक तो अभी मुश्किल है, लेकिन 2029 तक ये बताया जा रहा है कि जापान और जर्मनी दोनों की इकोनॉमी जो है वो नीचे आ जानी है और हमारी इकोनॉमी जो है ऊपर चली जानी है, ठीक। लेकिन, लेकिन यहाँ पे बात ये ध्यान रखना है कि यूएस और चाइना हमसे अभी भी बहुत ज़्यादा आगे होंगे। क्या? बहुत ज़्यादा आगे होंगे। अभी करंट में चूंकि हम लोगों ने पचहत्तर साल कंप्लीट किए आज़ादी के, और जिस देश ने हमारे ऊपर राज किया था उसका नाम था यूनाइटेड किंगडम, ब्रिटेन। ब्रिटेन का राज था ना, तो हमें खुशी इस बात की है 75 साल कंप्लीट करने के स्वतंत्रता की, कि जिस देश ने हमको 200 साल तक लूटा, कितने सालों तक? ये बोला जाता है कि 200 सालों तक लूटा या 200 सालों तक राज किया, ठीक है, उसको हमने मात्र 75 साल, कितने साल? 75 साल स्वतंत्रता, मतलब स्वतंत्र होने के बाद हमने उसको पटखनी दे दी, पिछाड़ दिया। तो ये हमारी अचीवमेंट। और नो डाउट जो भी हमारे जो लीडर हैं, जो भी हमारे देश के लोग हैं, जिन्होंने जिस भी फील्ड से कंट्रीब्यूट किया, एजुकेशन के सेक्टर से, हेल्थ के सेक्टर से, इंजीनियरिंग के वर्क से, या कोई भी स्फीयर हो, या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात कर लें, उन सब का योगदान है, सबका योगदान है, ठीक है। किसी एक आदमी से ये पिक्चर देखने को नहीं मिलती है। और हमारा संविधान भी स्टार्ट होता है we the people of India से, ठीक है। तो हम लोग जिस तरीके से आज की डेट में फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी की बात कर रहे हैं हम लोग, और नियर फ्यूचर में दो हज़ार उनतीस की जो बात किया की जा रही है वो थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी की बात की जा रही है। तो नियर नियर फ्यूचर में हम लोग जो है चाइना और यूएस को भी क्रॉस करके पहले नंबर पे आ सकते हैं, ठीक है। तो अभी जो हम लोगों ने डिस्कस किया वो एक पहला, मतलब ये पहला पहलू था, ठीक है। इसका जो दूसरा पहलू है उसको भी जानना बहुत जरूरी है कि फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी अगर हम बन गए हैं, ठीक, ग्लोबल लेवल पे, तो इसका मतलब हम लोग बहुत पैसे वाले हो गए हैं क्या? चारों तरफ प्रॉस्पेरिटी फैल गई है क्या? जिसके पॉकेट में देखो पैसा या डॉलर या रुपया, दिनार ठैचम ठैच भरा हुआ है क्या? इस बारे में हम लोग अब डिस्कस करेंगे, ठीक। ओके, अभी हम लोग जो डिस्कस किए वो जीडीपी शेयर को लेके बात किया हम लोगों ने कि पूरा ग्लोबल लेवल पे या वर्ल्ड लेवल पे इंडिया का, यूएस का, चाइना, जर्मनी, जापान, इन देशों का शेयर कितना है, ठीक है। और हमने जो अपने देश की जो अचीवमेंट का डिस्कस किया उसके बारे में बात किया है। अचीवमेंट क्या कि आज की डेट में हम लोग फिर फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गए हैं, ठीक है। और 2027 में हमारी जो जीडीपी ग्रोथ होगी वो काफ़ी अच्छी अभी स्टीडनेस जो है देखने को मिलेगी। और इस टाइम पीरियड में इस टाइम पीरियड में जर्मनी और जापान वो स्लो डाउन होंगे, और ख़ास यूके जो है वो इसलिए पीछे हो गया, अभी करंट की बात करें हम लोग, यूके इसलिए पीछे हो गया कि वो जो है वो रेट्रोग्रेसिव मोड में उसकी ग्रोथ आ गई, और हम लोग क्या है प्रोग्रेसिव मोड में। जैसे अभी अभी जस्ट अभी जो रिपोर्ट आई थी, फर्स्ट क्वार्टर की रिपोर्ट आई थी ना, फर्स्ट क्वार्टर की रिपोर्ट आई थी जिसमें हमने देखा कि अप्रैल मई जून, अप्रैल मई जून में जो हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ थी वो क्या थी, 13.5%। अभी हम लोग डिस्कस किए थे, इसकी, इस बात की चर्चा हो चुकी है और ये काफ़ी हाईलाइट रहा। तो इस तरीके का जो ग्रोथ है अगर ये रहा, ठीक, तो हमारी इकोनॉमी जो है ये कंसिडर किया जा रहा है कि दो हज़ार, 2029 तक हम जर्मनी और जापान जो हमसे आगे चल रहे हैं उनको हम लोग पछाड़ देंगे। तो 2029 तक उनको पछाड़ने के बाद हम वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी हो जाएंगे, ठीक है, थर्ड लार्जेस्ट। लेकिन इस क्रम में चाइना और यूएस जो है हमसे काफ़ी आगे रहेंगे। एक चीज़ और मैं बता दूं, आप लोग के दिमाग में चल रहा होगा कि यूएस को, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को भारत कब पीछे कर देगा, ठीक है। तो ये जो आंकड़ा या जो, जो एनालिसिस जो चल रही है वो ये चल रही है कि हम लोग जब शताब्दी वर्ष मना रहे होंगे भारत के आज़ादी का, वो कब आएगा टाइम पीरियड, 2047, क्योंकि 1947 में हम आज़ाद हुए, ठीक, और 1947 में अगर आप 100 ऐड करोगे तो 2047, 2047 तक इकोनॉमिस्ट ये कह रहे हैं, ठीक, आईएमएफ का डेटा भी है वो रिवील कर रहा है, और अभी जो मैंने आंकड़े लिखे थे इससे पहले वो आईएमएफ का ही डेटा था, राइट। तो 2047 तक हम यूएस को सरपास कर जाएंगे, यूएस की इकोनॉमी को हम पछाड़ देंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो पहले नंबर पे आज की डेट में यूएस है उसको हमने पछाड़ दिया तो हम 2047 में पहले नंबर पे आ जाएंगे, ठीक है, ये ऐसा नहीं है। पहले नंबर पे होगा चाइना, पहले नंबर पे होगा चाइना, ठीक है, सेकेंड लार्जेस्ट इकोनॉमी में हम लोग आ जाएंगे, समझ रहे हैं इस बात को। तो 2047 का वो टाइम पीरियड होगा जब हम यूएस को हम पछाड़ देंगे। यहां तक अगर बात समझ में आ गई हो तो आगे हम लोग चर्चा करेंगे पर कैपिटा जीडीपी के बारे में, ठीक है। तो पर कैपिटा जीडीपी को कैसे निकालेंगे आप लोग? पर कैपिटा जीडीपी हम ऐसे निकालेंगे कि किसी देश की, किसी देश की आप क्या करेंगे, टोटल जीडीपी कितनी है उसकी, समझ रहे हैं आप लोग, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, और इस ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में आपको करना क्या है, उस देश की पूरी पॉपुलेशन, ठीक। अजय, जैसे अगर हम भारत की कंसिडर करें तो भारत की पॉपुलेशन को हम अमूमन जैसे मान लिया कितना, 1.5, अ, 1.4 बिलियन, राइट। अब ये जो कैलकुलेशन करके निकालोगे आप लोग वो निकलेगा per capita GDP, per capita GDP, समझ रहे हैं। अब हम बात करेंगे कि जो हम यूके, यूनाइटेड किंगडम, उसको जो है पछाड़ के जो पांचवें नंबर की लार्जेस्ट इकोनॉमी की या लार्जेस्ट जीडीपी की बात कर रहे हैं, उसका मतलब क्या निकलता है।
उसका मतलब हम लोग कंसीडर करेंगे पर कैपिटा जीडीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आप एक डेटा और लिखिए, डेटा आपको ये लिखना है कि इंडिया की पर कैपिटा जो जीडीपी है, इंडिया की पर कैपिटा जीडीपी जो है वो है 2500 डॉलर लगभग। कितना? 2500 डॉलर। ठीक, बिलियन डॉलर मत कर देना, अगर बिलियन डॉलर की कंडीशन हो गई तो पॉकेट बहुत ही छोटी पड़ जाएगी। समझ रहे हैं आप लोग? मात्र ये 2500 डॉलर है। ओके, अब हमने किसको पछाड़ा है? यूके को। तो यूके का पर कैपिटा, पर कैपिटा जीडीपी है, थोड़ा सा देखिए आप लोग, सैंतालीस हजार डॉलर। ठीक, और सैंतालीस हजार डॉलर और पच्चीस सौ डॉलर का जो डिफरेंस होता है वो लगभग 20 गुने का होता है। नहीं, लगभग, अरे पच्चीस, पच्चीस सौ है ये और ये सैंतालीस हजार है। अगर मान लीजिए पचास हजार होता तो लगभग लगभग क्या एग्जैक्ट 20 गुना। तो कंसीडर ये, मतलब ये हम लोग एक कंसीडर कर सकते हैं ना कि पर कैपिटा जीडीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से यूके के, यूके के जो पर कैपिटा जीडीपी है लगभग 20 गुना है। इसका और मतलब समझते हैं, जैसे यहां का व्यक्ति जैसे संदीप शर्मा, ये इसके पास पैसा और यूके का कोई होगा कौन, सैम, सैंडी, वो मेरे से 20 गुना धनी होगा। सिंपल सी भाषा ये है। यहां का संदीप और वहां का सैंडी में जो डिफरेंस है वो 20 गुने का है। इसका मतलब ये निकला है, समझ रहे हैं? तो नो डाउट हम ओवरऑल देश के रूप में अगर देखें तो हम यूके से धनी हो गए हैं, लेकिन पर व्यक्ति के हिसाब से अगर बात करोगे तो अभी भी हम 20 गुना लगभग गरीब हैं। सहमत हैं आप लोग? तो इस कॉन्सेप्ट को याद रखना है। तो आज का लेक्चर यहीं पे हम लोग समाप्त करते हैं, ठीक है। आगे हम लोग इसी तरीके से मिलते रहेंगे और हम अपनी बातों को डिस्कस करते रहेंगे। Thank you.